पैस्य टाइश करना है और आपको मुश्किल हो रही है यह आपसे एक्वल नहीं होता फिनिशिंग अच्छी नहीं होती किस तरह से लगाएं तो परिशान मत हुए यह वीडियो देखे के कंप्लीट आपको दूगी टिप्स और ट्रिक्स और अगर बस कोई भी केम्यूटराइ सिंगर की या जनूम की मशीन है तो पैस लगाना तो हुआ बाए हाथ का काम बहुत एज़ी है कोई मसला नहीं है यहां पर मैं फ्राक्ट्रिच कर रही थी बॉड़ी पर लगाना है पैस लगाने का असूल होता है पहले आपने शिर्ट का या नेक्लाइन का संटर लेना होता यहां पर अटेस्ट करने के लिए मैं यूज करी हूँ डबल साड़ी टेप बहुत बेस्ट है अगर नहीं है तो प्लीज लेने एक दफ़ा आपके जिन्दगी असान हो जाएगी मैं तकरीवन तीन साल से यूज करी हूँ में जिन्दगी में तो बहुत स्कून आ गया तो मै इसे टेस्ट करना कि अच्छा बिगनर्स हैं दिनके पास जबल साड़ी टेप नहीं है वह खेंगे अब हम कहां से नहीं है जहां पर वेले बलाई है तो परेशान ना हो यूज यू है थोड़ी थोड़ी करके आपने जहां पर जादा इंप्राइडर आपने जूज यूज नहीं है हाथ से कच्छा कर लें या पिंज लगा लें फिनिशिंग आपकी अच्छी आएगी अगर मेरे पास जबल साड़ी टेप आप देख लें जहां पर जादा इंप्राइडरिया फ्लावर्स पर मैं थोड़ सा लगा दूए चुपी जाएगी फिनिशिंग अच्छी आ अब आप उसको यूज करते हुजे प्रॉब्लम्स आएंगे विग्नर्स को वही वीडियो देख लें अब जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो इसके लिए होता है कि फीडों नीचे कर लें फीडों नीचे कर लें फिर भी एरर दे रहा था थ्रेड नहीं हो रहा था तो मैं प्रॉपर फिर से डाला आपके सामने करी हुए जो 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 प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है मेरी कोशिश थी कि मैं इसको जो मियूजिक था वो मैं डालूं लेकिन बैग रॉर्ण म्यूजिक इतना दीच था जो मैं नहीं लगा सकी अब जनाब जी मैंने क्या करना है चार पांस स्टीची जाएंगी छोड़ देना है इसको अपनी करना है जब भी आपनी ब्राइडरी करनी हो कुछ भी हो एक पीस लेकर आपने चेक कर रहे हैं कि वह चल रहा है यह नहीं अब मैं आ गई है पैस पे थोड़ा सा आगे लेकर जा दोंगे फिर आपने उसको पका कर है आपके हाथों की मूवमेंट पर नीटनेस आपके उपर रिपांट करते हैं कि इंगिस्टर्ट में ने थोड़ा साम बड़ना दो आपकी मेशीन बारक पर फिर आपने फूड़ा सा फूट को चोड़ देना है बस आपने इस चीस का दिहाना लगना आप लाफ्लावरज का आराउंड राउंड जो है वो मैं सारी आप देखर आपको मैं करीब से भी दिखानुए सी करती जाओंगी मैं और यहां तक हम आचुके हैं यहां पर परिशान हों कि इतना स्पीड सी कह रहें तो हमारा नहीं होता है तो मैंने अपनी वीडियो स्पीड को डबल से डबल जो है एक्स किया होता है इनके स्पीड जी तेज की होता है अगर हम वैसे दिखाने जाए तो बहुत लंबी वीडियो हो जागी है अब आप मिने हाथों के मूवमेंट देखें किस तरहां से के अपने हाथों को मौफ कर रही हूं आप डबल सारी टेप लगाने के क्या फायता पैस हमारा बिल्कुल फेक्स है वो कहीं नहीं हिल रहा और मैं बहुत इजली मौफ कर रही हूं इजली जो पर इंबराजरी है उसकी एड़ कीड में करें आप यह देख लें मैं आपको प्रॉपर दिखा रही हूं कुछ स्किप नहीं करी मेरी यही कोशिश थी जो बिग्द करेंगी उतना नीच आएगा अब आप देख लें थोड़ सी प्रैक्टिस करनेंगी आप पैस लगाने के तीन सो साड़े तीन सो जादा हो चार सो ले ले लेते हैं घर बैठे रहा के पास मिशीन है पर यह पो तरीका भी बाता चल गया है फिनिशिंग के साथ यह देखें हो बिल्कुल भी इंप्राइजी नहीं जल रही इसमें जस्त एक ट्रिक होती है अपने उसको देखना होता है ठीक है जी अगर आप कहेंगी तो अलक से इसके भी वीडियो बना दोंगी अब खो साथ पूछें कि कितने वाट का है यह है 30 वाट का है मेरा जो है सोल्डिंग बस आप फिनिशिंग बाकी जो होती है आपके हाथ में होती है आपने अच्छे से अगन्जा को ना अपने काविया लाजमी करना होता है अगर आप नहीं करेंगी ना तो इसकी तारे इंपराटरी से भी आगे थोड़ थोड़ी निकलती रहेंगी क्योंकि यह ब्लैक है और कि पैस के उपर इंपराटरी है तो वो इतना विसीबल नहीं है अगर दूसरा कपड़ा होगा तो वो दिखेंगा वो बुरा लगेगा इसलिए एक बार काविया ले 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 लिए इन्वेस्मेंट एक दफ़ा होती है लॉंग लाइफ ही चीज़ें आपकी चलने वाली होते ह हो गया डान और फिनिशिंग है चनाब आपके सामने कितना खुबसुरत लग रहा है लग रहा है कि आपने पैच गह में टैच किया है पस प्रैक्टिश की जरुत होती है मजीद हम खुबसुरत करेंगा यहां पर मैंने टैच कर दी है अपनी पाल्स अपनी पाल्स मेशीन ल लग रहा है वीडियो अच्छे लग रही हो ना तो लाइक करना मत भूलिएगा यहां सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा और मुझे अपनी ठेट सारी दमाम में याद रखिएगा कि आपके लिए इस तरह से इंफॉर्मेटिव वीडियो लाती रहो यह देखें जी हो पगेदर रण बाजू भी देखें यह फिनिशिंग भी देखें अच्छे है तो मिन्यों को नेक्स बाइबाए